कुख्यात अपराधी शेखू के भाई उत्थान नगर गोरेवाड़ा निवासी शिरोज उर्फ सोनू इजाज खान की कल देर रात बजाज नगर थाना क्षेत्र के तहत शंकर नगर स्थित पेट्रोल पंप पर निर्मम हत्या करने के मामले में हिरनवार गैंग का नाम सामने आने से तरह तरह की चर्चाएं की जा रही हैं। प्राप्त जानकारी के अनुसार कार को ऑटो की डैश लगने के चलते विवाद हुआ और इसी विवाद में शिरोज की हत्या कर दी गई। प्राप्त जानकारी के अनुसार यह हत्याकांड कल देर रात ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर हुआ। इसे बदले की कार्रवाई के तौर पर भी देखा जा रहा है। उल्लेखनीय है कि शेखू भाजपा नेता हेमंत दिएवार की शंकर नगर चौक पर ही हुई हत्या का आरोपी है और हेमंत की हत्या का बदला लेने के लिए ही सोनू को मौत के घाट उतार दिया गया। प्राप्त जानकारी के अनुसार प्रतीक धानुरकर घटना के समय अपनी गाड़ी में पेट्रोल भरने शंकर नगर चौक स्थित पेट्रोल पंप गए थे। वहीं पर काले रंग की वरना कार खड़ी हुई थी, जिसमें शेरोज उर्फ सोनू खान बैठे हुए थे। उनकी कार के पास कुछ आरोपी खड़े थे, जो कार को ऑटो रिक्शा की डैश लगने से शेरोज से विवाद कर रहे थे। आरोपियों ने शेरोज को कार से नीचे उतारा। विवाद बढ़ने पर आरोपियों ने शेरोज की लात घूसों से पिटाई शुरू कर दी। आरोपियों से एक काले रंग की टी शर्ट पहना आरोपी पीछे से कूद कर आया और शेरोज के सिर पर पेवर ब्लॉक दे मारा, जिससे उनके सिर से खून की धारा बहने लगी। घायल शिरोज खून से लथपथ होकर जमीन पर गिर गए। इसके बाद आरोपियों ने उनके मुंह और सीने पर लातों से प्रहार करना शुरू कर दिया। एक आरोपी उस समय पेट्रोल पंप पर मौजूद लोगों को वहां से निकल जाने के बारे में धमकी देने लगा। लोग वहां से भाग गए। आरोपी इसके बाद भी वहां के कर्मचारियों को धमका कर भाग गए। शेरू के भाई की हत्या होने की खबर आग की तरह शहर में फैल गई और शेरू के समर्थक अस्पताल के पास पहुंच गए। इसकी भनक लगते ही तगड़ा पुलिस बंदोबस्त लगाया गया। वरिष्ठ पुलिस अधिकारी घटनास्थल पर पहुंच गए। देर रात पुलिस द्वारा इस हत्याकांड के आरोप में हिरनवार गैंग के दो सदस्यों को हिरासत में लिए जाने की जानकारी मिली है, लेकिन किसी अधिकारी ने इसकी पुष्टि नहीं की है।
नाही नाही ते ते सगळे लोक ऑटोमध्येच होते आणि ते कट लावला होता आणि ते हीट ऑफ द मुवमेंटमध्ये ते भांडण झालेला होता आणि त्या त्या भांडणातून हे घटना झालेली आहे. ते ते पेट्रोल पंपच्या जवळही हे झालेला होता आणि ते ते जे स्पॉट होता ते स्पॉटवरही हे घटना पण झालेली आहे. ते दोन्ही घटनेचं कनेक्शन प्रथम दृष्टी नाही आहे, कारण जे आरोपी आहे ते मृतकचे ओळखीचे नाही आहे. आता प्र प्रथम दृष्टी ते होऊ शकत आहे, पण ते आता जे तपास झालेली आहे त्यामध्ये ते त्यांचे ओळखीचे नाही आहे आणि त्यांनी काय पूर्व प्लॅनिंग कॉन्स्पिरसी केलेली नाही आहे, कारण त्यांच्यावर काही वेपन्स न होते, काही तलवार न होता, काही स्टॅबिंग झालेली नाही आहे. फक्त जे रोडवर जे जे गट्टू आहे, जे ब्रिक्स आहे, त्या त्यातून हे घटना झालेली आहे. आतापर्यंत आरोपी अटक झालेली नाही आहे, पण आम्ही दोन आरोपी आता आम्ही इंट्रोगेशन चालू आहे आणि ते न- जे वेगळे जे आरोपी आहेत त्यांची पण शोध चालू आहे.
कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी, BCN news nagpur.